Hello dear students, a very warm welcome to Allen Digital. पुण्य पाप की सीरीज में क्या पढ़ रहे थे हम, क्या क्या पढ़ चुके हैं, काफी कुछ पढ़ चुके हैं। उसी कड़ी में आगे टॉपिक आपको बोर्ड पर दिख गया होगा, जी हाँ, Quadratic Equation. Quadratic Equation का एक टॉपिक है L O R, location of roots, जो बच्चों को काफी तंग करता है। मतलब है आसान, पर बच्चों को उसमें क्या होता है ना कि ग्राफ नहीं चमकते हैं, ग्राफिकल अप्रोच नहीं चमकती है, या कंडीशंस को रट लेते हैं, कंडीशंस को समझते नहीं है, उसकी थीम को नहीं समझते, इसलिए जब उसका सवाल आता है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। और एक और बात, आईआईटी के लिए बड़ा पसंदीदा टॉपिक है एलओआर, सवाल आ भी जाता है और JEE mains में भी आ जाता है, इसलिए एलओआर की अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी है फ्यूचर फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट के हिसाब से भी, क्योंकि ये जो ग्राफिकल अप्रोच है ये आपकी ट्वेल्थ की कैलकुलस में भी यूज होगी, इसलिए ग्राफ की जो अंडरस्टैंडिंग है ना वो आपको अगर आज क्लियर हो गई तो आगे कभी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो इस प्रकार के पाप को भी हम आपके दूर करेंगे इस वीडियो के थ्रू। तो चलिए बिना टाइम का विलंब करते हुए स्टार्ट करते हैं Quadratic Equation में एलओआर। चलो, तो LOR location of root basically बच्चों टाइप के बेसिस पर क्लासिफाइड है, है ना। टाइप वन, सबसे पहले समझना टाइप वन में आखिर होता क्या है, ठीक। कंडीशन लिख रहा हूं, when both the roots, both की स्पेलिंग गड़बड़ हो गई यार, when both the roots of quadratic equation are larger या greater than a number d। क्या मतलब है इसका? यानी दोनों के दोनों रूट किसी संख्या d से बड़े हैं, d एक संख्या है, है ना, दोनों रूट d से बड़े हैं। तो अब क्या करोगे, आपकी पहली स्टेप क्या होगी, कंडीशन को ध्यान से पढ़ना और समझना। फिर कंडीशन को पढ़ने और समझने के बाद उसके जितने भी पॉसिबल ग्राफ हैं, जितने भी पॉसिबल ग्राफ हैं वो बनाना। तो आइए एक एक करके सारे ग्राफ बनाते हैं। तो बच्चों के मन में आता है कि सर एक ग्राफ तो ऐसा बनेगा, देखो दोनों रूट डी से बड़े, सर एक ग्राफ ऐसा बनेगा, अभी भी दोनों रूट डी से बड़े हैं बट इक्वल है। एक ग्राफ सर ऐसा बनेगा, दोनों रूट ऐसे आ जाए, और सर एक ग्राफ ऐसा बनेगा, दोनों रूट थोड़ा सा ऊपर बना देता हूं यार, दोनों रूट कुछ इस प्रकार से आ जाए। बिल्कुल सही बात। अब बच्चों अपने जहन में सोचो, थोड़ा सा दिमाग पर जोर डालो, क्या इन चार पॉसिबल ग्राफ के अलावा कोई पांचवा पॉसिबल ग्राफ है जो इस कंडीशन को फुलफिल करता हो? पैटर्न, क्रोनोलॉजी को समझना स्टेप वन है। कंडीशन को पढ़ने के बाद आपको उस कंडीशन पर आधारित जितने भी ग्राफ पॉसिबल हैं वो बनाने हैं। मुझे ये चार लग रहे हैं, आप सोचो क्या कोई पांचवा हो सकता है? चलो इसके बाद आपको क्या करना होता है, आपको कंडीशंस लिखनी होती है, है ना। ऐसी कंडीशंस जो तुम्हारी गिवन कंडीशन को, गिवन, अ, जो स्टेटमेंट है उसको फॉलो करे, उसको सेटिस्फाई करे। अब मुद्दे की बात, सर यहां तो चार अलग-अलग ग्राफ बन रहे हैं, इस ग्राफ से कुछ कंडीशन आएगी, दूसरे से कुछ और आएगी, तीसरे से कुछ और आएगी, चौथे से कुछ और आएगी, ऐसे तो बहुत सारी कंडीशंस हो जाएंगी। बच्चों हमें कौन सी कंडीशंस लिखनी है? हमें ऐसी कंडीशंस लिखनी है जो इन चारों ग्राफ को खुद में समेट ले। क्लियर है? और वैसी कंडीशंस लिखने के लिए क्या प्रोसेस फॉलो करते हैं समझना। सबसे पहले आप ग्राफ नंबर वन की कंडीशन लिखो। ग्राफ नंबर वन कब एग्जिस्ट करेगा? तो आप बोलोगे डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो, है ना। डिस्क्रिमिनेंट कैसा होना चाहिए? शून्य से बड़ा। क्यों होना चाहिए? क्योंकि सर ये ग्राफ एक्स एक्सिस को दो जगह कट कर रहा है। बिल्कुल सही बच्चों। और d ग्रेटर देन जीरो यहां होना चाहिए। और आप यहां पर क्या बोलोगे? D इक्वल टू जीरो बोलोगे। यहां आप d ग्रेटर देन जीरो बोलोगे और यहां भी आप d इक्वल टू जीरो बोलोगे। ठीक, इस ग्राफ के लिए दूसरी कंडीशन देखना। आप सबको पता है वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट होता है minus b by two a comma minus d by four a, होता है या नहीं होता है? तो आप सभी को दिख रहा है कि जो वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट है वो डी से बड़ा है, है या नहीं है? तो एक कंडीशन और चमकी, minus b by two a must be greater than d. ठीक है, सेकेंड ग्राफ के लिए, सेकेंड ग्राफ के लिए सर डी जीरो है और दूसरी कंडीशन सर यहां पर भी minus b by two a d से बड़ा है, बिल्कुल सही। थर्ड में सर डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो है और यहां पर भी sir minus b by two a d से बड़ा है, बिल्कुल सही। चौथे में, चौथे में सर डिस्क्रिमिनेंट जीरो है और यहां पर भी minus b by two a vertex का एक्स कोऑर्डिनेट किसी नंबर डी से बड़ा है, बिल्कुल सही। अब, अब मैंने आपको क्या बोला, अब आप ऐसी कंडीशंस लिखो जो इन चारों ग्राफ को खुद में समेट ले। तो आपके मन में आया ठीक है सर ऐसा कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप बोलोगे सर इस हिसाब से डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू या तो शून्य से बड़ी या तो शून्य के बराबर। अब इस कंडीशन से सर चारों ग्राफ कवर हो गए। आप एक और कंडीशन बोलोगे जो चारों में कॉमन है, minus b by two a greater than d, बिल्कुल सही, ये भी हो गया। बट।
इसके बाद आपका असली काम शुरू होता है। ये तो काफी आसान काम है। अब आपको ये चेक करना पड़ेगा क्या जो आपने कंडीशंस लिखी हैं उनकी मदद से यही चार ग्राफ बनेंगे या कोई और बनेगा। समझना मेरी बात को, आपने कंडीशंस क्या लिखी है, discriminant greater than equal to zero minus b by two a greater than d. अब आप अभी के लिए भूल जाओ कि आपको ग्राफ पता है, ऑल्दो आपने चार बना रखे हैं, बट ऐसा सोच लो कि ग्राफ आपको नहीं पता। अब आपको क्या करना है, ये उल्टा काम। पहले क्या करा, ग्राफ के बेसिस पर कंडीशन लिखी, अब कंडीशंस के बेसिस पर ग्राफ बनाओ और चेक करो जो ग्राफ बन करके आ रहे हैं वही एग्जैक्ट चार ग्राफ यहां पर है या नहीं। या कभी ऐसा तो नहीं हो रहा जब मैं उल्टा काम कर रहा हूं, कंडीशन की मदद से ग्राफ बना रहा हूं, कभी ऐसा तो नहीं हो रहा कि कोई नया ग्राफ प्रकट हुआ जा रहा है जो इन चारों में नहीं था। आइए वही मैं आपको दिखाता हूं कि इस कंडीशन के आधार पर एक और ग्राफ प्रकट हो जाएगा, एक और ग्राफ प्रकट हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा आप चेक कर लो। इस ग्राफ में बच्चों एक्स एक्सिस को ये कितनी जगह कट कर रहा है? सर दो जगह। तो क्या पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो गई? डी शून्य से बड़ा हो या शून्य हो? शून्य से बड़ा हो गया, हो गई या नहीं हो गई? बिल्कुल हो गई सर। इसमें वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट, सर वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट बिल्कुल सर डी से बड़ा आ रहा है, वो कंडीशन भी फुलफिल हो गई। बट बच्चों इसमें मेरी जो मुख्य स्टेटमेंट थी ना, ओरिजिनल स्टेटमेंट, वो फेल हो गई। ओरिजिनल स्टेटमेंट क्या थी? Both roots are larger than D. यहां एक रूट डी से बड़ा आ गया और एक रूट डी के पहले आ गया, यानी डी से छोटा। यानी मैंने जो कंडीशन लिखी उसकी मदद से एक पांचवा ग्राफ ने जन्म ले लिया और वो पांचवा ग्राफ मेरी ओरिजिनल स्टेटमेंट को डिफाई कर रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जो मैंने कंडीशन लिखी है उसमें कुछ मिसिंग है, यानी कुछ और भी इसमें मुझे ऐड करना पड़ेगा जिससे ये ग्राफ एलिमिनेट हो जाए। समझ आ रही है बात? तो यहां से एक और कंडीशन ढूंढते हैं बच्चों। ये प्रोटोकॉल है, ये पैटर्न है। जिस दिन आपको ये चमक गया ना, ये सीरीज चमक गई, ये क्रोनोलॉजी चमक गई, तो आपको कोई भी नहीं रोक सकता इनके सवाल को फोड़ने से। चलो अब कुछ और कंडीशन सोचते हैं। चलिए यहां पर बच्चों मुझे बताइए आप, यहां ए, ए क्या है? ये Quadratic Equation है। Quadratic Equation मान लेता हूं है a x square plus b x plus c, है ना, जनरल इक्वेशन मान ली मैंने, ठीक।
ए, ए क्या होता है? एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। अगर ए पॉजिटिव होता है तो ग्राफ का मुंह ऊपर की तरफ, ए निगेटिव होता है तो ग्राफ का मुंह नीचे की तरफ। इसमें ग्राफ का मुंह ऊपर की तरफ खुल रहा है तो ए कैसा है? पॉजिटिव है या नहीं? ठीक है। अब मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूं बच्चों, मुझे आप सभी बताइएगा यहां पर एफ ऑफ डी की वैल्यू, एफ ऑफ डी, अब ये क्या बला है सर? यानी ये मेरा, मेरे लिए एफ एक्स का काम कर रहा है ना यार, ये मेरे लिए एफ एक्स का काम कर रहा है। एफ ऑफ डी यानी जब एक्स कोऑर्डिनेट डी होगा तब वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा। एफ ऑफ डी का मतलब एक्स बराबर डी पर वाई कोऑर्डिनेट क्या मिलेगा। तो आपने कहा ठीक है सर, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो सर इसमें ऐसा करना होता है, आपके पास ग्राफ है, आप डी के पास चले जाओ और डी से ऊपर परपेंडिकुलर जाते जाओ, जहां ये ग्राफ को कट करेगा वो वैल्यू आ जाएगी वाई कोऑर्डिनेट की, यहां पर वाई एक्सिस होगी, है ना, ऑब्वियसली यहां पर वाई एक्सिस होगी, है ना। तो यहां पर क्या बच्चों आपको चमक रहा है, यहां पर एक्स कोऑर्डिनेट जब डी है तो वाई कोऑर्डिनेट ऊपर आ रहा है, ऊपर आ रहा है या नहीं आ रहा? यानी यहां पर एफ डी की वैल्यू पॉजिटिव है या नहीं है, बस इतना बताओ। बिल्कुल है सर। यहां पर बच्चों ए कैसा है, मुंह ऊपर की तरफ खुल रहा है, और यहां पर बच्चों एफ डी की वैल्यू कैसी है सर? एफ डी की वैल्यू ग्राफ ऊपर है एक्स एक्सिस के, यानी पॉजिटिव है, ठीक है। इसमें बच्चों मुझे बताओ ए की वैल्यू निगेटिव है और इसमें एफ डी की वैल्यू कैसी है सर? मुझे अगर डी से मैं ऊपर चलूंगा तब तो मैं कभी ग्राफ तक पहुंच ही नहीं पाऊंगा, क्योंकि इसके ग्राफ का मुंह नीचे की तरफ खुल रहा है। मतलब सर मुझे ऊपर नहीं चलना है परपेंडिकुलर, इस बार मुझे नीचे चलना है। तो सर जब मैं नीचे चलूंगा तो मेरा ग्राफ तो कहीं ऐसा जा रहा है, तो सर यहां पर आकर के कहीं मुझे ये वाई कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। बिल्कुल सही बेटा। तो मुझे बताओ इस बार एफ डी की वैल्यू एक्स एक्सिस के नीचे है या नहीं है? तो इस बार F D less than zero आया या नहीं आया? बिल्कुल आया सर। यहां पर देखते हैं, यहां पर सर ए निगेटिव है और यहां पर भी सर एफ डी निगेटिव है। अब एक ऐसी कंडीशन और जन्म लेगी, एक ऐसी कंडीशन इस सेट में और ऐड करूंगा जिससे कि ये जो एडिशनल ग्राफ मिल रहा था ना, ये एलिमिनेट हो जाए, है ना। तो वो क्या है? अब ऐसी कंडीशन लिखो जो चारों को कवर करे। ध्यान से बच्चों मुझे बताना, ए इंटू एफ डी का प्रोडक्ट, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या बन रहा है?
पहले ग्राफ में सर पॉजिटिव, दूसरे ग्राफ में सर पॉजिटिव, तीसरे ग्राफ में sir negative into negative positive, चौथे ग्राफ में sir negative into negative positive. यहां से कंडीशन पता चल गई कि इन दोनों का प्रोडक्ट हमेशा पॉजिटिव है। तो भाई कंडीशंस की बात चल रही थी या नहीं चल रही थी? एक और कंडीशन ऐड कर दो इसके साथ, वो क्या है? A into F of D का प्रोडक्ट पॉजिटिव। जैसे ये ऐड करा, अब देखो हुआ क्या, यहां पर आ गई एफ डी की वैल्यू निगेटिव, आ गई या नहीं आ गई? ग्राफ नीचे, और सर ए की वैल्यू पॉजिटिव, एफ डी की वैल्यू निगेटिव, तो सर यहां ए इंटू एफ डी का प्रोडक्ट आ गया निगेटिव, और ये हां होना चाहिए पॉजिटिव, यानी अब ये एलिमिनेट हो गया। जो एक ग्राफ एक्स्ट्रा आ रहा था उसको समाप्त कर दिया, यानी अब जो मैंने कंडीशन लिखी है वो फुल प्रूफ सही है, और ये तीन कंडीशन जन्म लेती हैं पहली टाइप के लिए। समझ आया? रटना नहीं है, चीजें याद करना आसान कब होता है? जब हम उसको समझ लेते हैं, है ना। कंठस्थ कब कर सकते हैं? जब वो बेहतरीन तरीके से चमक जाए हमें। अब I hope and I believe कि आपको ग्राफिकल अप्रोच चमक रही होगी। मैंने कुछ भी रटाया नहीं है, क्रोनोलॉजी समझो, कंडीशन को पढ़ा, उन कंडीशन के बेसिस पर मैंने सारे पॉसिबल ग्राफ बना डाले, फिर ऐसी कंडीशन लिखी जो उन सारे के सारे ग्राफ को कवर कर रही हो। क्रोनोलॉजी समझा रहा हूं। उसके बाद उन ग्राफ को भूल गया, उन कंडीशन के बेसिस पर वापस से ग्राफ बनाया और चेक करा कि कहीं कोई एक्स्ट्रा ग्राफ तो नहीं आ रहा। अगर आ रहा है इसका मतलब जो मैंने कंडीशन लिखी है वो अभी कंप्लीट नहीं है। यहां से आपको हिंट मिलती है एलओआर की और ग्राफिकल अप्रोच की। आई होप क्लियर हो रहा होगा और मजा भी आ रहा होगा। तो इस बेसिस पर मैंने सारी की सारी कंडीशंस डिराइव कर ली। कोई डाउट है? चलिए अब इस पर बेस सवाल करते हैं। तो आइए करते हैं। ये बच्चों मैं आपको बता दूं, ये आईआईटी का सवाल है, है ना। आईआईटी का आया हुआ सवाल है, ईयर शायद 2009 या 2010, शायद 9 था, है ना, आया हुआ सवाल है। तो अब आप समझोगे जेई में भी पूछी जाती हैं चीजें, है ना। बस आपको अपने दिमाग को ब्रॉड माइंड में करना, एक्सपैंड करना है और चीजों को याद नहीं करना है, चीजों को समझना है। क्लियर? अब देखो, find the smallest value of k for which both the roots of the equation are real, distinct, real and have values at least 4। अब यहां समझना, मैंने सवाल पढ़ा, मैंने सवाल के बेसिस पर ग्राफ बनाया, है ना, सवाल के बेसिस पर ग्राफ बनाया। तो सर यहां बोला है रियल एंड डिस्टिंक्ट, या और सर यहां एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है 1, और सर वन होता है पॉजिटिव, यानी मुंह ऊपर की तरफ खुलेगा बिल्कुल। और सर डिस्टिंक्ट रूट है, इसका मतलब दो रूट आएंगे, दो बार काटेगा। तो सर सिर्फ ये वाला ग्राफ पॉसिबल है, है ना, समझना। अब उन्होंने कहा है and have values at least four, इसका क्या मतलब है कि दोनों रूट की वैल्यू चार हो सकती है या चार से ज्यादा। तो बच्चों मेरे, क्या एक और ग्राफ पॉसिबल नहीं बनेगा? क्या ये नहीं हो सकता? कंडीशन पढ़ो, are real, distinct and have values at least four. तो एटलीस्ट फोर में फोर भी हो सकता है या फोर से बड़े हो सकते हैं। एटलीस्ट फोर यानी चार या चार से ज्यादा। अब किसी के मन में आ रहा हो कि सर दोनों रूट चार हो जाएं, ये भी तो हो सकता है। बेटा डिस्टिंक्ट रूट लिखे हैं, अलग अलग, समझ आ रही है बात? तो सर अब इसमें पुरानी वाली टाइप कैसे लगी? अरे बच्चों पुरानी वाली ही टाइप तो है, और क्या है? उसके दो ग्राफ एलिमिनेट हो गए निगेटिव वाले, जब मुंह नीचे की तरफ खुल रहा है, क्योंकि यहां ए की वैल्यू वन दे रखी है, ये है तो टाइप वन ही ना। When both the roots are greater than, बस इसमें एक और चीज ऐड हो गई है कि यहां पर हो सकता है दो में से एक रूट स्वयं फोर बन जाए, ठीक। तो कंडीशन क्या आएगी, चलो ग्राफ को देखो। तो सर या तो यहां पर, तो सर पहली बात तो डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो होगा क्योंकि रियल एंड डिस्टिंक्ट है, बिल्कुल सही बेटा। सेकंड क्या होगा sir, minus b by two a होगा फोर से बड़ा, बिल्कुल सही बच्चों, minus b by two a होगा फोर से बड़ा। तीसरी कंडीशन आप सभी को पता है, ए इंटू एफ डी का प्रोडक्ट, एफ डी, डी का रोल यहां कौन निभा रहा है, चार, यानी सर क्या आना चाहिए यहां पर, ए यानी वन इंटू एफ ऑफ फोर का प्रोडक्ट। यहां पर F four positive, A positive, यहां पर एफ फोर क्या हो गया, जीरो, यानी क्या लिखूंगा, A into F four must be greater than और इक्वल टू। सिर्फ एक छोटा सा चेंज जेई ने खेल दिया था, कुछ बच्चों को कंडीशन याद कर लेते हैं और लगा देते हैं, बट जो बच्चा याद करता है, रटता है और समझता नहीं है, वो यहां मात खाता है। उसको ये चमक गया टाइप वन है, बट टाइप वन में तो हमने क्या पढ़ाया था देखना, a into F D greater than zero, यहां मात खा जाते हो सिंपल एक इक्वालिटी से। उन्होंने कहा है have values at least four, यानी अब दो में से एक रूट चार भी हो सकता है या दोनों के दोनों चार से बड़े, एक रूट तो चार से बड़ा होगा ही होगा, दूसरा रूट हो सकता है वो भी चार से बड़ा हो या उनमें से कोई एक चार स्वयं बन जाए। क्लियर है? तो यहां पर कंडीशन में जो तोड़ आता है, जो एक कंसेप्ट यूज हो रहा है, वो हो रहा है कि हो सकता है एफ फोर की वैल्यू जीरो हो जाए, जैसे सेकंड ग्राफ में। अब देख लो, ये आ गई।
अब आप सोच लो क्या इन कंडीशन के बेसिस पर कोई और ग्राफ बनेगा? बनने ही नहीं वाला, ट्राई करके देख लेना। क्लियर? सोचना। अब क्या करना है, इन सभी को सॉल्व करना है और फाइनल आंसर क्या होगा, इन सभी का इंटरसेक्शन हो जाएगा फाइनल उत्तर। चलो सॉल्व करते हैं। Discriminant must be greater than zero. क्या आएगा, 64 b square, 64 k square minus four a c minus sixty four times k square minus k plus one greater than zero. तो ये 64 और ये 64 उड़ गया, के स्क्वायर से के स्क्वायर उड़ गया, यहां से आ गया बच्चों के ग्रेटर देन 1। एक बार कैलकुलेशन आप लोग देख लेना, 64 k square minus 64 times k square minus k plus one, 64 64 उड़ गया, के स्क्वायर से के स्क्वायर उड़ गया, यहाँ पर के माइनस वन आ गया, के ग्रेटर देन 1 आ गया, बिल्कुल सही। चलो सेकंड कंडीशन देखते हैं, minus b by two a, तो सर बी की वैल्यू है एट के, माइनस एट के, बी की वैल्यू है माइनस एट के, तो माइनस ऑफ माइनस बन गया प्लस, तो eight k upon two into one must be greater than four, तो यहां से भी आ जाता है सर के ग्रेटर देन 1, बिल्कुल सही बेटा। चलो तीसरी कंडीशन देखते हैं, 1 into f four is greater than और इक्वल टू 0, है ना। चलो समझ लेते हैं यार, एफ फोर, एफ फोर कैसे आएगा यार, इसी को तो एफ एक्स माना है हमने। एफ एक्स क्या है, एक एक्सप्रेशन है या नहीं है, तो वो क्या, कौन रोल निभा रहा है, ये क्वाड्रेटिक निभाएगी या नहीं निभाएगी। तो ये बन जाएगा मेरा पूरा का पूरा एफ एक्स, और एफ फोर की वैल्यू क्या कैसे आएगी, जहां जहां एक्स वहां वहां 4 पुट कर दो, क्या मिलेगा मुझे 16, और क्या मिलेगा माइनस का बत्तीस के, कैलकुलेशन चेक कर लेना बच्चों, माइनस का बत्तीस के प्लस का 16 times k square minus k plus one, ये होना चाहिए शून्य या शून्य से बड़ा। बोलो मानते हो या नहीं मानते हो, शून्य या शून्य से बड़ा। अब देखो यहां होगा क्या, ये 16, ये 16 और ये 2 बन जाएगा, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, k square minus k minus two k, यानी के स्क्वायर माइनस का थ्री के, है ना। और मेरे पास आएगा यहाँ प्लस का 1 और यहाँ पर प्लस का 1 विच इज प्लस का 2 greater than equal to 0। यहां से बच्चों मेरे पास आ जाएगा k minus two k plus one, k minus two और k minus one must be greater than equal to 0। एक बार सब चेक कर लो यार, है ना। F four sixteen minus thirty two k plus sixteen times k square minus k, sixteen sixteen उड़ा, टू टाइम्स हो गया, और माइनस टू के माइनस के माइनस का थ्री के बन गया, ये के स्क्वायर आ गया, और प्लस का 1 और प्लस का 1 प्लस का 2 बन गया, k minus two k minus one आ गया। बिंदास। यहां से के की क्या वैल्यू आ गई बच्चों, यहां से के की वैल्यू आ गई माइनस इन्फिनिटी से 1, ये वेवी कर्व आपको आता है, यूनियन 2 से टू से लेकर के इंफिनिटी, टू से लेकर के इंफिनिटी, ठीक है ना। तीनों आ गए बच्चों। अब फाइनल उत्तर क्या होगा? इन तीनों का इंटरसेक्शन। तो आइए इंटरसेक्शन ले लेते हैं। मेरे पास आया है, क्या क्या आया है? के ग्रेटर देन वन आया है मेरे पास, ठीक है। और क्या आया है यार मेरे पास? K greater than one, K greater than one. अरे यहां पर ही ले लेते हैं ना, वहां क्या जरूरत है, ये तो सिंपल ही आ रहा है, हवा में ही हो रहा है ये तो। K greater than one, K greater than one और के ये वाला माइनस इंफिनिटी से वन यूनियन टू से इंफिनिटी। आप बताओ क्या उत्तर मिलने वाला है? यहाँ इक्वल टू था बेटा, ये तो यहाँ पर जो ब्रैकेट लगाए ना, रुक जाओ ये वाला वापस से लिख देता हूँ, इक्वल टू है ना, तो यहाँ वेवी कर्व से आएगा k belongs to minus infinity से वन यूनियन टू से इंफिनिटी। अब आपको इंटरसेक्शन लेना आता है। फाइनली जब आप इंटरसेक्शन वगैरह ले लोगे तो फाइनल उत्तर इन तीनों की मदद से आ जाएगा k belongs to टू से इंफिनिटी। क्या पूछा है सवाल में? स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ k। बता दो क्या है स्मॉलेस्ट वैल्यू? सर टू ही तो है स्मॉलेस्ट वैल्यू, तो आंसर क्या आ गया इसका? स्मॉलेस्ट वैल्यू पूछी तो स्मॉलेस्ट वैल्यू आ गई टू। समझ आया? तो बच्चों देखो जेई में आया हुआ है, कितना आसान सवाल है, बस मात कहां खाओगे अगर रट लोगे, क्योंकि जिस बच्चे ने कंडीशन रटी हुई होती है वो यहां पर इक्वालिटी नहीं लगाता। तो एक और बात मैं आपको बता दूं, जेई क्या है ना, लैंग्वेज के साथ खेलता है। आपको सवाल को बड़े ध्यान से पढ़ना जरूरी है, है ना। और मैं बता दूं एक और चीज जो आप सब फॉलो करना, एक मेरी सलाह है आपसे, बस आपस की बात है। जेई में ना कुछ कुछ सवाल बहुत लेंदी होते हैं, मतलब बड़े सारी स्टेटमेंट्स होती हैं, बड़े होते हैं। और हमारी बचपन से ही आदत क्या होती है कि पूरा सवाल को हम पढ़ते हैं, पूरा सवाल एक बार में पढ़ते हैं। ये खराब आदत है। टेन तक तो काम चल जाता है। मैं आपको क्या सलाह दूंगा, मेरी एडवाइस हमेशा बच्चों से ये रहती है कि सेग्रीगेट करके पढ़ो। तुमने दो लाइन पढ़ी, उसकी Maths लिख ली, ठीक है, फिर दो लाइन पढ़ी उसकी Maths लिख ली, फिर दो लाइन पढ़ी उसकी Maths लिख ली। एक बार में पढ़ने से होता क्या है बच्चों, मान लो चार लाइन का सवाल है, आपने पढ़ी, चार लाइन पढ़ी, बट चौथी लाइन पढ़ने के बाद जब आप सोल्यूशन बनाने चलोगे तब आप पहली लाइन भूल चुके होगे या पहली लाइन टूटी फूटी याद होगी। तो टूटी फूटी याददाश्त में होता क्या है, गलतियां होती हैं, मिस्टेक होती है। दी होगी अल्फा की वैल्यू टू, कर दोगे वन या थ्री, गलती से। ये गलती है। कैसी गलती है? ये सिली मिस्टेक में काउंट होती है। और सिली मिस्टेक का कारण क्या है यहां पर कि हम सवाल को पूरा एक बार में पढ़ना चाहते हैं। अब उससे देखो गलती हुई, यानी तुम्हारे नंबर भी गए और टाइम वेस्ट भी होता है। कभी-कभी बच्चे क्या करते हैं, चौथी लाइन पढ़ ली, अरे यार पहली तो भूल ही गया, चलो वापस से पढ़ता हूं।
फिर नीचे आते हो, फिर वापस से पढ़ता हूं। ये साइकिल अनंत काल तक चलती रहती है, तो इसमें बहुत समय की बर्बादी होती है, इसलिए एक पैटर्न फॉलो करो, है ना। जेई का एग्जाम लॉजिकल है, है ना, बिल्कुल हार्ड वर्क पर भी डिपेंडेंट है, बट ना उसमें तुम्हारी जो अप्रोच होनी चाहिए, तुम्हारा विजन होना चाहिए, that should be very clear, है ना। कुछ स्ट्रैटेजीज हैं, स्ट्रैटेजिकल पेपर होता है यार जेई, हमेशा याद रखना, स्ट्रैटेजी से चलोगे तो जेई फोड़ दोगे। Just follow the strategy that your teacher told you, है ना। चलो नेक्स्ट करते हैं, अब आ जाते हैं टाइप नंबर टू पर। टाइप नंबर टू अब क्या है, ये सिंपल है यार, है ना। पहली टाइप थी when both roots are greater than d, यहां है when both roots of quadratic equation are less than d, are less than a specific number d, है ना। दोनों रूट इस बार d से छोटे हैं। क्या ग्राफ बनेगा? सारे सारे जितने पॉसिबल हैं वो बना दो यार, है ना? तो आपके मन में आएगा सर एक ग्राफ बन जाएगा कुछ ऐसा, एक ग्राफ बन जाएगा सर कुछ ऐसा, एक ग्राफ बन जाएगा सर कुछ ऐसा, और सर एक ग्राफ बन जाएगा कुछ ऐसा। बिल्कुल सही बात है, हाँ। अब सर वही प्रोटोकॉल जो आपने बताए थे वही फॉलो करते, कंडीशंस। इसमें क्या कंडीशन आएगी? इसमें बच्चों आ, सबसे पहले सबसे पहले डिस्क्रिमिनेंट करते हैं, है ना, जो सबसे आसान है, दो जगह कट कर रहा, greater than zero. Second condition, vertex का एक्स कोऑर्डिनेट इस बार डी से छोटा है, minus b by two a is less than d. यहां पर यहां पर sir d greater than d equal to zero है और इस बार सर वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट डी से छोटा है पहले, बिल्कुल सही। यहां पर यहां पर भी sir d greater than zero है और minus b by two a जो है वो डी से छोटा है, बिल्कुल सही बात। यहां पर यहां पर भी बच्चों d इक्वल टू जीरो है और minus b by two a जो है वो डी से छोटा है। फिर क्या करते थे? क्रोनोलॉजी। सर ऐसी कंडीशन लिखते थे जो चारों ग्राफ को कवर कर ले। तो सर यहां से मेरे पास कंडीशंस आती हैं डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन या इक्वल टू जीरो और minus b by two a की वैल्यू लेस देन डी। फिर क्या करते थे इसके बाद सर इन कंडीशन के बेसिस पर ग्राफ बनाते थे, इन कंडीशन के बेसिस पर ग्राफ बनाते थे। तो चलो ग्राफ बनाते हैं और ये चेक करते थे इन कंडीशन के बेसिस पर कहीं ऐसा तो नहीं कोई नया ग्राफ जन्म ले रहा हो जो यहां पर हो ही नहीं। अगर ऐसा कोई नया ग्राफ जन्म लेता है इसका मतलब हमने जो कंडीशन लिखी है वो अधूरी है। तो क्या कंडीशन लिखी? Discriminant greater than equal to zero minus b by two a less than d. तो बच्चों अगेन इस बेसिस पर ये वाला ग्राफ बन जाएगा, ये लो। और इस ग्राफ में आप सभी को दिख रहा है कि एक रूट डी से बड़ा, एक रूट डी से छोटा, और देखो ये माइनस बी बाई टू है, डी से छोटा, और डिस्क्रिमिनेंट भी जीरो से बड़ा, यानी दोनों कंडीशन फॉलो हो रही है। बट इस, इन दोनों कंडीशन के बेसिस पर एक ऐसा ग्राफ जन्म ले रहा है जो मेरी ओरिजिनल स्टेटमेंट को डिफाई कर रहा है। When both roots are less than d, यहां एक रूट डी से छोटा आ गया, एक रूट डी से बड़ा आ गया, यानी कोई कंडीशन नहीं आएगी। वो आप सबको अब तक तो थोड़ी सी याद भी हो गई होगी। यहां पर सर ए पॉजिटिव और एफ डी भी पॉजिटिव, यहां पर sir A positive, F D भी पॉजिटिव, यहां पर sir A negative, F D भी निगेटिव, नीचे आएगा, यहां पर ए निगेटिव और एफ डी भी निगेटिव, यानी इसका मतलब सर एक और कंडीशन आ गई, सेम पहला जैसा, A into F D must be greater than zero. Check कर लो फर्क क्या आया, वहां वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट डी से बड़ा था, यहां डी से छोटा है। क्लियर है, कोई डाउट होना नहीं चाहिए क्योंकि पुराने वाले पर ही आधारित है ये, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ये हो गई आपकी टाइप नंबर टू। अब आ जाते हैं बच्चों टाइप थ्री पर। Type number three, type number three क्या क्लेम करती है जरा समझिएगा। When both roots, both roots नहीं, when d lies between the roots, between the roots. इस बार क्या है, अभी तक क्या था, दोनों रूट डी से बड़े, सेकंड में डी से छोटे। इस बार क्या आ गया, डी बीच में, यानी या तो ऐसा ग्राफ बनेगा या तो ऐसा ग्राफ बनेगा। अब बच्चों सोचो, कंडीशन को पढ़ने के बाद मैंने ये ग्राफ बनाए, क्या आपने भी यही दोनों बनाए? क्या आपके मन में कोई तीसरा ग्राफ आ रहा है? अगर आ रहा है तो वो गलत है। सोचो क्यों गलत है, खुद जस्टिफाई कर लोगे क्यों गलत है। कंडीशन क्या क्लेम कर रही है, when d lies between the roots, दोनों रूट्स के बीच में डी आना चाहिए। तो क्या बच्चों यहां ये बात स्पष्ट नहीं है, स्वयं ये बात साबित नहीं हो चुकी है कि अगर डी को बीच में आना है तो ग्राफ को दो जगह कट करना पड़ेगा तभी तो बीच में आएगा। और अगर ग्राफ दो जगह कट करेगा तो यार डिस्क्रिमिनेंट तो हमेशा जीरो से बड़ा आएगा या नहीं आएगा, यानी डिस्क्रिमिनेंट को तो हमेशा जीरो से बड़ा होना ही है। तो यहां पर भी डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो, यहां पर भी डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो। और क्या मन में विचार आता है, सर वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट यहां पर लोचा है बेटा, तुम्हें नहीं पता वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट यहां पर आएगा यहां पर आएगा। ग्राफ ऐसा भी तो बन सकता है यार, ये लो ना, ये लो, तो यहां आ गया। ग्राफ ऐसा भी तो बन सकता है, ये लो यहां पर आ गया माइनस बी बाई टू है, डी से पहले और यहां डी के बाद।
यानी अपन यहाँ वर्टेक्स के एक्स कोऑर्डिनेट पर क्लेम नहीं कर पाएँगे। वो आपको दिख रहा है क्यों नहीं कर पाएँगे, क्योंकि वर्टेक्स की लोकेशन फिक्स नहीं, वो डी के आगे भी हो सकती है, डी के पीछे भी हो सकती है। तो ऐसी क्या कंडीशन है जो एक और हो, क्योंकि d ग्रेटर देन जीरो के बेसिस पर तो अनंत प्रकार के ग्राफ बन जाएँगे, है ना। एक कंडीशन तुम्हारे मन में आ रही होगी d ग्रेटर देन जीरो, बट उस कंडीशन को लिखने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि वो तो सेल्फ सेटिस्फाई हो रही है मेरे बच्चों। D तो जीरो से बड़ा ही है, क्योंकि मेरी टाइप में ही बोल दिया है when d lies between the roots, ये तो हो ही रहा है इसका मतलब। अब दूसरी कंडीशन, यहां पर बच्चों ए कैसा है पॉजिटिव, एफ डी कैसा है बच्चों नेगेटिव, यहां पर ए कैसा है नेगेटिव, एफ डी की वैल्यू कैसी है पॉजिटिव। चमक गया, चमक गई condition. A into F of D की जो वैल्यू है वो कैसी आनी चाहिए निगेटिव। देख लो ना दोनों में ही निगेटिव आ रही है नहीं आ रही। अब क्या करोगे, इन कंडीशन के बेसिस पर ग्राफ बनाओगे और चेक करना कोई भी ग्राफ ऐसा नहीं बनेगा तीसरा। इसका मतलब जो मैंने कंडीशन लिखी है वो सौ परसेंट पक्की है। अब देखो मैं कह रहा हूं कि इस कंडीशन को लगाने की जरूरत है नहीं, है ना। समझना क्यों नहीं है, क्योंकि यहां इन्होंने बोला है when d lies between the roots, d lies between शब्द जो है, अब d को बीच में आना है, बीच में तो चीज तभी आती है ना यार जब दो दो चीजें हो। बीच का क्या मतलब है, इधर भी कुछ पड़ोसी हो और इधर भी कुछ पड़ोसी हो, तो d तो ग्रेटर देन जीरो हो गई होगा। यानी अगर मुझे सिर्फ और सिर्फ इस कंडीशन पर फोकस करना है, a into F D less than zero, मेरा सवाल हो जाएगा। कोई डाउट आ रहा है? क्लियर हो गई होगी टाइप नंबर थ्री, इजी है बड़ी। चलो नेक्स्ट करते हैं टाइप नंबर फोर। चलिए टाइप नंबर फोर कर लेते हैं। टाइप फोर ना बड़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर स्टार लगा लेना, है ना। टाइप फोर में एक्चुअली थोड़ा सा और लॉजिक यूज हो रहा है, समझना। टाइप फोर में क्या है, when exactly one root, when exactly one root lies in the interval open D से ओपन E, है ना। When exactly one root lies in the interval open D से ओपन E। अब समझना इसका मतलब क्या है, एग्जैक्टली एक रूट है ओपन डी से ओपन ई के बीच में, है ना। इसमें कुछ कंफ्यूजन्स आते हैं, समझना। कुछ स्टेटमेंट लिख रहा हूं, when exactly one root lies in minus two से थ्री, समझना है ना, इस बार क्लोज ब्रैकेट है। और सेकंड में क्या है, when exactly one root lies in open minus two से ओपन थ्री। इन दोनों में फर्क समझना। माइनस टू से थ्री के बीच में एग्जैक्टली एक रूट आना है। क्लोज्ड ब्रैकेट और ओपन ब्रैकेट में खेल हो रहा है यार, यहां क्लोज ब्रैकेट और ओपन ब्रैकेट में खेल हो रहा है। अभी तो मैं कंडीशन लिख ही नहीं रहा हूं, अभी तो ब्रैकेट का खेलना सिखा रहा हूं। अच्छा, exactly one root lies in the interval minus two से थ्री। मान लो यहां कोई क्वाड्रेटिक है, मान लो कोई भी क्वाड्रेटिक रही होगी, तो सॉल्व करके मेरी एक्स की जो वैल्यू आती है, मान लो लेट से वो वन आती है और वो माइनस टू आ जाती है, है ना, वो आ जाती है माइनस टू। तो ग्राफ कैसा बनेगा? अगर मैं ग्राफ बनाने चलूंगा, ग्राफ ऐसा बनेगा, माइनस टू और वन, और ऐसा ग्राफ बन जाएगा, है ना। मान लेते हैं पैराबोला ओपनिंग अपवर्ड है, डाउनवर्ड भी हो सकता है, बस समझना, ऐसा ग्राफ बन जाएगा या नहीं बन जाएगा, ठीक। और मैंने क्या बोला था, exactly one root lies in the interval minus two से थ्री, माइनस टू से थ्री, थ्री कहीं आ रहा है। मैंने क्या बोला था, क्लोज्ड माइनस टू से क्लोज थ्री। अब बताना, समझना, एक रूट आया है माइनस टू, है ना, क्या वो इस ब्रैकेट में लाई कर रहा है? यस, क्योंकि माइनस टू पर लगा है क्लोज ब्रैकेट, ठीक। और एक रूट आया है वन, क्या वो भी इसमें लाई कर रहा है? इसका मतलब इस ब्रैकेट में कितने रूट अलाउड थे मुझे? एग्जैक्टली वन। कितने रूट मेरे आ गए? दो आ गए। क्लोज ब्रैकेट लगने की वजह से माइनस टू भी काउंट हो गया और वन तो काउंट हुआ ही हुआ। तो समझना, ब्रैकेट की वजह से माइनस टू से थ्री में जब ब्रैकेट लगा दिया तो मेरी जो ये वैल्यूज आ रही हैं ये सेटिस्फाई नहीं कर रही है, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, एक रूट माइनस टू आ रहा है, एक वन आ रहा है, बट माइनस टू पर क्लोज लगा है, मुझे चाहिए था एग्जैक्टली वन रूट, मिल गए हैं मुझे दो रूट, माइनस टू भी मिल गया है और वन भी मिल गया जो इस ब्रैकेट में लाई कर रहा है, ठीक। अब देखना माइनस टू से थ्री, यहां पर देखना, यहां पर क्या है, ये आ गया वन। अब क्या माइनस टू इस इलाके में लाई कर रहा है? इतना बता दो सर, माइनस टू कैसे इस इलाके में लाई करेगा जब माइनस टू पर ओपन ब्रैकेट लगा है? क्या वन इस इलाके में लाई कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है। क्या इस इलाके में सिर्फ और सिर्फ एक रूट आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है सर, क्योंकि माइनस टू पर ओपन ब्रैकेट लगा था इसलिए यहां ये अलाउड हो गया और यहां ये रिजेक्ट हो गया। समझ आ रही है ये जरा सा ब्रैकेट के हेर फेर से सवाल में कितना बड़ा परिवर्तन आ जाता है। क्लियर हो रहा है? यहां क्लोज ब्रैकेट लगा है तो इस दुनिया में माइनस टू भी आ रहा है और इस दुनिया में वन भी आ रहा है, बट मुझे इस दुनिया में केवल एक रूट चाहिए था और मिल गए मुझे दो, यानी ये हो गया गलत। यहां देखो, यहां माइनस टू पर ओपन था, यहां दो रूट आए, माइनस टू आया और वन आया। वन है उस दुनिया में, बट इस दुनिया में माइनस टू नहीं है क्योंकि माइनस टू पर लगा है ओपन ब्रैकेट। यानी मेरी कंडीशन अभी भी वैलिड है when exactly one root lies in the interval minus two से थ्री। क्लियर? यहां ये एक्सेप्ट और यहां ये रिजेक्ट। ब्रैकेट का हेरफेर समझ आया? यहां पर टाइप में उन्होंने ओपन दिया है बट क्लोज दे दें तो कंफ्यूज मत होना क्योंकि मैंने तुम्हें विजन सिखा दिया है। क्लियर? अब एक और बात, इस टाइप में एंड पॉइंट हमेशा चेक करने होंगे। जो एंड पॉइंट है ना डी से ही, उन पर हमेशा चेक करना होगा, सवाल के थ्रू क्लियर हो जाएगा, टेंशन मत लो। अब आ जाती है इसकी कंडीशन पर। अब ये सारा ज्ञान तो मैंने दे दिया ओपन क्लोज वाला, होपफुली होपफुली क्या बिलीफ है समझ आ गया होगा। चलो अब इसकी कंडीशन लिखते हैं। कंडीशंस, चलिए कंडीशंस पर आते हैं। तो सबसे पहले क्या-क्या ग्राफ बनेंगे? तो सर डी से ई के बीच में एक है, ऐसा ग्राफ बन सकता है सर। डी से ई के बीच में है सर, ऐसा ग्राफ बन सकता है। डी से ई के बीच में है सर, ऐसा ग्राफ बन सकता है। डी से ई के बीच में है सर, ऐसा भी ग्राफ बन सकता है। बिल्कुल ना, एग्जैक्टली वन रो। ठीक, ये चार ग्राफ बनेंगे। क्या इनके अलावा कुछ बनेगा? एग्जैक्टली वन का है तो यही बनेगा। किसी के मन में आ रहा हो कि ये बन जाएगा तो ये गलत है, क्योंकि यहां डी से ई के बीच में दो रूट हो गए, दोनों इक्वल है बट संख्या तो दो हो गई ना, इसलिए गलत हो गया, तो ये तो गलत है। तो यही चार ग्राफ बनेंगे, आपके भी यही चार बनने चाहिए, देख लेना, ठीक है ना। ठीक है, चलो अब कंडीशन लिखते हैं। Sir discriminant greater than zero, discriminant greater than zero, discriminant greater than zero, discriminant greater than zero. बिल्कुल सही बात है, एकदम सही। और क्या है सर, यहां पर एफडी की वैल्यू पॉजिटिव है और एफई की वैल्यू निगेटिव है। ठीक है, यहां पर एफडी की वैल्यू पॉजिटिव, एफई की वैल्यू निगेटिव और ए की वैल्यू पॉजिटिव। यहां पर एफडी की वैल्यू निगेटिव, एफ ई की वैल्यू देखो ना ऊपर जाना पड़ रहा है पॉजिटिव, और ए की वैल्यू निगेटिव। यहां पर सर एफ डी की वैल्यू पॉजिटिव और एफ ई की वैल्यू निगेटिव और ए की वैल्यू निगेटिव, मुंह नीचे की तरफ खुल रहा है। यहां एफ डी की value sir negative, F E की वैल्यू सर पॉजिटिव और ए की वैल्यू पॉजिटिव। अब यहां क्या कंडीशन लगाई जाए, क्या यहां A into F D A into F E करा जाए या सीधे direct F D into F E कर दिया जाए? मैं आपको बोल रहा हूं नेसेसरी कंडीशन में, कंडीशन यहां लिख रहा हूं, ब्लू से लिखता हूं कंडीशन। तो कंडीशन मैंने आपको क्या बोली देखना, एक तो हो गई बच्चों डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो पहली, दूसरी कंडीशन हो गई बच्चों F D into F E का प्रोडक्ट क्या आ रहा है निगेटिव, क्या आ रहा है निगेटिव, क्या आ रहा है निगेटिव, यहां क्या आ रहा है negative, F D into F E का प्रोडक्ट निगेटिव। बोलो भाई मानते हो या नहीं मानते हो? क्लियर है ना? F D into F E हो गया निगेटिव और डिस्क्रिमिनेंट हो गया ग्रेटर देन जीरो। सारी टाइप आपको क्लियर है, टाइप थ्री भी क्लियर है आपको, और ये हो गई टाइप नंबर फोर। कोई डाउट है? चलिए अब एक चीज समझना बेटा, मेन पॉइंट समझना, यहां पर लिख लेना स्टार बना के, टाइप फोर में, टाइप फोर में always check end points, always check end points, क्योंकि वहां ब्रैकेट का लोचा आता है ना, चेक जरूर करना है हमें एंड पॉइंट पर। ठीक, आओ डायरेक्ट सवाल पर आते हैं। थीम तो क्लियर हो गई होगी, कंडीशन भी क्लियर हो गई होंगी, डी ग्रेटर देन जीरो और F D into F E less than zero. आ जाते हैं बेटा सवाल से, रियल क्लैरिटी आपको आ जाएगी। सवाल समझना, ये दे रखा है कोफी एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, यानी पैराबोला का मुंह ऊपर की तरफ खुलेगा, दो ग्राफ ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो गए। Lies in the interval open minus one से ओपन वन, है ना, ओपन माइनस वन से ओपन वन के बीच में, तो ये ग्राफ बनेगा या फिर ये वाला ग्राफ बनेगा, बनेगा या नहीं बनेगा? ये दो पॉसिबल है। कंडीशन क्या थी? डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा, डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा पहले कर देते, तो डिस्क्रिमिनेंट को जीरो से बड़ा करोगे तो क्या आएगा बच्चों आपके पास? सॉल्व कर लेते, बी स्क्वायर यानी सिक्स के माइनस वन का whole square minus four A C plus का eight K must be greater than zero. Solve करोगे तो क्या मिलेगा? Thirty six K square माइनस का ट्वेल्व के प्लस का एट के माइनस का फोर के प्लस का वन, है ना, माइनस का ट्वेल्व के, करेक्ट, ग्रेटर देन जीरो। आ गया या नहीं आ गया? ठीक। अब जरा ध्यान से देखना, डिस्क्रिमिनेंट को ग्रेटर देन जीरो करना है और यहां पर जो तुम्हारे पास क्वाड्रेटिक बनी है, इस क्वाड्रेटिक का, इस क्वाड्रेटिक का डिस्क्रिमिनेंट क्या आ रहा है, इस क्वाड्रेटिक का डिस्क्रिमिनेंट क्या आ रहा है, 16 माइनस फोर इंटू थर्टी सिक्स, निगेटिव आ रहा है। जिस क्वाड्रेटिक का डी निगेटिव होता है और ए पॉजिटिव होता है, वो तो हमेशा पॉजिटिव होती है, यानी ये तो हमेशा सत्य है बेटा, ये तो हमेशा सत्य है। समझ आ रही है या नहीं आ रही बात? यानी दिस इज ऑलवेज ट्रू, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। इसका क्या मतलब हुआ बच्चों, यहां पर हमने करा था ना टाइप फोर में, सॉरी, है ना, इसका क्या मतलब हुआ कि डी तो पॉजिटिव है ही सही, यहां पर आ चुका है। सेकंड क्या था बच्चों हमारे पास, F D into F E का product must be less than zero. F D क्या है यहां पर, F one F minus one into F of one must be less than zero. F minus one की क्या वैल्यू आ जाएगी बच्चों, सॉल्व करना जरा। एफ माइनस वन आपके पास आ जाएगा, हाँ एफ माइनस वन आपके पास आ जाएगा यहां पर वन माइनस सिक्स के plus one, one minus six के प्लस का वन, ठीक है, और माइनस का टू के, ये आ गया आपके पास। और एफ वन में क्या आ जाएगा, वन प्लस सिक्स के minus one minus two के, ये आ गया, must be less than zero. Calculation कर लो सिंपल, यहां पर माइनस सिक्स के माइनस एट के प्लस टू, है ना, और यहां पर फोर के, ये must be less than zero. कोई डाउट है तो पूछ लो बेटा, this must be less than zero. कोई डाउट? यहां पर सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, मैं इधर कर देता हूं, माइनस एट के प्लस का टू और क्या मिला था बच्चों, फोर के must be less than zero. तो के का कोफिशिएंट पॉजिटिव बना लेते हैं, eight k minus two into four k must be greater than zero. यहां से आपके पास आ गया directly k belongs to minus infinity से जीरो यूनियन वन बाय फोर से इंफिनिटी। कोई डाउट है? ये आपके पास आ गई कंडीशन, ठीक है, कोई डाउट है? F D into F E less than zero, simple कर रहा हूं यार, डी की जगह माइनस वन ले लेगा, ई की जगह वन ले लेगा और ये वैल्यू पुट कर दिया, सिंपल बेसिक कैलकुलेशन, ठीक। अब ये आ गया मेरे पास के, मैंने आपको क्या बोला था, क्या बोला था आपको? एंड पॉइंट पर चेक करना है। यहाँ पर k के क्या क्या एंड पॉइंट है? माइनस इंफिनिटी और इंफिनिटी से तो कोई मतलब ही नहीं, जीरो और वन बाय फोर का लोचा है या नहीं है? अब यहाँ पर मेरे सवाल में जो एंड पॉइंट का काम कर रहे हैं वो कर रहे हैं माइनस वन और वन, है ना, माइनस वन और वन कर रहे हैं। एक्स की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में होनी चाहिए, ये कर रहे हैं, ठीक। अब समझना, चेक करते हैं k की वैल्यू जीरो पर और k की वैल्यू वन बाय फोर पर, व्हेन k बराबर जीरो, है ना। जरा देखना, जब k जीरो के बराबर है तो मेरी इक्वेशन क्या बन जाएगी? एक्स स्क्वायर, जीरो पुट कर रहा हूं बेटा इसमें, एक्स स्क्वायर माइनस का x बराबर जीरो। यहां से x की वैल्यू बच्चों मुझे मिली जीरो और वन, क्या मिली? जीरो और वन। यहां पर आपको कौन से एंड पॉइंट चेक करने हैं बेटा, हमेशा याद रखना यहां लोचा आएगा, जो आपकी k की वैल्यू आई है उनके एंड पॉइंट को हमेशा आपको चेक करना है, मतलब करना है। क्यों करना है अभी समझ आ जाएगा, थोड़ा सा सब्र रखना है ना, क्योंकि ये टाइप सबसे बेहतरीन टाइप है, कंसेप्चुअल है काफी। ये आ गया, ठीक। अब जब k की वैल्यू है वन बाय फोर, अभी करते हैं, उससे पहले जरा ये समझते हैं, जब k की वैल्यू जीरो है तो x की क्या वैल्यू आई? जीरो और वन। k की वैल्यू जब क्या है? जीरो। देखना बच्चों, यहां से क्या क्या रूट आए मेरे, जीरो आया और वन आया, यानी मेरा ग्राफ सर ऐसा बना। ऐसा बना या नहीं बना? बना। मुझे सवाल में क्या बोला था, माइनस वन से वन ओपन के बीच में रूट होने चाहिए। माइनस वन आएगा यहां, वन आया यहां। अब बताओ क्या ये ग्राफ मुझे स्वीकार है या नहीं, बस इतना बता दो। माइनस वन से वन ओपन के लिए स्वीकार है या नहीं बताओ। माइनस वन से वन की दुनिया में अभी भी तो सिर्फ एक ही वैल्यू आ रही है। कुछ बच्चे बोलेंगे सर वन भी तो आ गया, बट वन इस दुनिया में है ही नहीं। इस दुनिया में एक रूट आना चाहिए और इस दुनिया में एक ही रूट आ रहा है जीरो। इसका मतलब ये k की वैल्यू शून्य एक्सेप्ट होगी या रिजेक्ट होगी? सर ये अलाउड है, हमारी कंडीशन में अलाउड है, तो k बराबर जीरो को एक्सेप्ट करो, बिल्कुल सही। तो यहां पर जीरो पर जो ओपन ब्रैकेट लगा था अब क्या लग जाएगा? क्लोज ब्रैकेट। वन बाय फोर पर चेक करो, क्लियर हो रहा है फंडा, समझ आ रहा है? तो जैसे ही आप वन बाय फोर पुट करोगे क्या बनेगा? एक्स स्क्वायर माइनस के की वैल्यू क्या पुट करनी है? वन बाय फोर, तो ये आया थ्री बाय टू यानी वन बाय टू, यानी एक्स बाय टू, ठीक है, और माइनस का टू के यानी माइनस का के बाय के कह रहा हूं, माइनस का वन बाय टू, माइनस का टू के है ना, माइनस का वन बाय टू, ये आया। चलो इसके रूट्स निकालो जरा, क्या बनेगा ये, two x square minus x minus one बराबर जीरो। यहां से क्या आ जाएगा, two x square minus two x plus x minus one बराबर जीरो। यहां से आ गया एक्स माइनस वन और टू एक्स प्लस वन। बताओ कोई डाउट हो तो पूछ लो, क्लियर है। यहां से x की वैल्यू आ गई वन और माइनस का हाफ। अब बच्चों ये सवाल अंत हो चुका, ग्राफ बनाओ। एक रूट आया है सर माइनस हाफ, एक रूट आया है वन, ग्राफ सर ऐसा बनेगा। मुझे सवाल में क्या बोला गया था, दोनों माइनस वन से वन के बीच में एक होना चाहिए। क्या एक है? क्योंकि सर ओपन माइनस वन से वन था। अब बताना बच्चों, इसी सवाल में परिवर्तन कर दूं, अगर यहां पर माइनस वन से वन क्लोज्ड आ जाता, क्या यह ग्राफ स्वीकार होता? इस दुनिया में वन भी आता क्योंकि क्लोज ब्रैकेट है, इस दुनिया में माइनस हाफ भी आता, और चाहिए सिर्फ एक था, इसलिए ये ग्राफ तब रिजेक्ट हो जाता। जो अब एक्सेप्ट हो रहा है वो तब रिजेक्ट हो जाता। क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा बच्चों, है ना? एक ये बड़ा छोटी सी बात है ब्रैकेट की, बट कितना बड़ा परिवर्तन ला देगी सवाल में। तो फाइनल उत्तर क्या हो जाएगा, ये जीरो पर ओपन नहीं क्लोज ब्रैकेट, एक बटे चार पर ओपन नहीं क्लोज ब्रैकेट। समझ आया? कोई डाउट आया? तो फाइनल उत्तर, अब देखो बच्चों कितना सिंपलिस्टिक है। जीरो वाला ऑप्शन, जीरो पर ओपन, वन बाय फोर पर ओपन वाला भी ऑप्शन होगा तुम्हारे पेपर में, क्लोज वाला भी होगा। इतनी छोटी सी चीज तुम्हारी ये जो इतनी मेहनत है ना, इसको बर्बाद कर देगी। तो हमेशा याद रखना, टाइप फोर में जो तुम्हारी के की वैल्यू निकल कर आएंगी उसके जो एंड पॉइंट होंगे, ऐसे तो एंड पॉइंट में माइनस इंफिनिटी और इंफिनिटी भी आ रहा है, बट इंफिनिटी और माइनस इंफिनिटी तक तो पहुंचा ही नहीं जा सकता, तो उनको पुट कैसे करूंगा? यानी जीरो पर चेक करा और वन बाय फोर पर जो जो एंड पॉइंट आए। कोई डाउट है? इस तरीके से चेक करते हैं। क्लियर? अब सारी गणित समझ आई आ गई होगी। तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, माइनस इंफिनिटी से जीरो, यूनियन वन बाय फोर से इंफिनिटी, और जीरो और वन बाय फोर पर क्लोज ब्रैकेट। कोई डाउट है? ये थी सबसे बेहतरीन टाइप, टाइप नंबर फोर। अब आ जाते हैं जो दो हमारी टाइप रह गई हैं, बड़ी सिंपल सी हैं, है ना, कोई जरूरत नहीं है उन पे ज्यादा परेशान होने की, क्योंकि बड़ी सिंपल है। Type five, when अभी क्या था, एक रूट डी से ई के बीच में था, when both roots are confined between D and E, दोनों के दोनों रूट्स डी और ई के बीच में है, तो क्या आ जाएगा यहां पर सर, या तो ये ग्राफ बनेगा, या तो ये ग्राफ बनेगा, या तो ये ग्राफ बनेगा, या तो ये ग्राफ बनेगा। इसके अलावा कोई और ग्राफ बनने नहीं वाला। कंडीशंस लिख लेते हैं sir, discriminant greater than zero, minus b by two a, D से बड़ा ई से छोटा, बीच में लाई कर रहा है ना, डी से बड़ा और ई से छोटा, सही बात है। यहां पर sir discriminant equal to zero और वर्टेक्स का x coordinate minus b by two a D से ई के बीच में। यहां पर सर डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो और डी से ई के बीच में minus b by two a. Sir यहां पर, यहां पर डी इक्वल टू जीरो और minus b by two a D से ई के बीच में। सही बात है बच्चों, बिल्कुल सही बात है, कोई डाउट नहीं है। क्या ये सफिशिएंट कंडीशन है? चलो चेक करते हैं कंडीशंस क्या आ गई इन चारों की बेसिस पर। Sir D equal greater than और इक्वल टू जीरो और minus b by two a D से ई के बीच में। अब मैं आपको कह रहा हूं इस कंडीशन के आधार पर एक ग्राफ और बनेगा, है ना, इस कंडीशन के आधार पर एक ग्राफ और बनेगा। इसका मतलब अधूरी कंडीशन है। देखना क्या ग्राफ बनेगा, डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो, एक सेकेंड चेक कर लेते हैं, और minus b by two a D से ई के बीच में, ये आ गया है हमारे पास। क्या ये सफिशिएंट है? चेक करते हैं। यहां पर आया मेरा डी, यहां पर आया मेरा ई, ठीक है। डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो बोला है और डी से ई के बीच में चाहिए minus b by two a, इतना ही तो बोला है। जरा देखना क्या ये ग्राफ नहीं बन जाएगा? ये देखो क्या ये ग्राफ नहीं बन जाएगा? देखो ना, minus b by two a D से बड़ा ई से छोटा और डिस्क्रिमिनेंट पॉजिटिव। सोच करके देखो बस, क्या ये ग्राफ तुम्हारी कंडीशन को स्वीकार है, एक्सेप्टेबल है? क्या बोला था, दोनों के दोनों रूट डी से ई के बीच में होने चाहिए। यहां एक डी से ई के बीच में, एक इधर है, इसका मतलब अधूरी कंडीशन है या नहीं है? ठीक है, तो चलो अब मैं बता देता हूं, अगर कंडीशन अधूरी है तो इस कंडीशन को कैसे फुलफिल करा जाए। तो ये आपको अब तो आदत भी पड़ गई होगी कि कुछ तो a into F D, A into F E जैसा आने वाला है, है ना। तो यहां पर ए कैसा है, पॉजिटिव, एफ डी कैसा है, पॉजिटिव, एफ ई कैसा है, पॉजिटिव, बिल्कुल सही बात।
यहां पर ए कैसा है? पॉजिटिव। एफ डी कैसा है? पॉजिटिव। एफ ई कैसा है? पॉजिटिव। यहां पर ए कैसा है? निगेटिव। एफ डी कैसा है बच्चों? वो भी निगेटिव। एफ ई कैसा है बच्चों? वो भी निगेटिव, है ना, नीचे जाना पड़ेगा। यहां पर ए कैसा है? निगेटिव। एफ डी कैसा है सर? निगेटिव। एफ ई कैसा है? निगेटिव। तो कुछ बच्चों के मन में आता है कंडीशन कि एफ डी और एफ ई का प्रोडक्ट जो पिछली टाइप में था, है ना, सर एक काम करो ना, एफ डी और एफ ई का प्रोडक्ट आप पॉजिटिव बना दो, है ना, ये कर दो। यहां हो गया लोचा, यहां हो गया लोचा। देखना मैंने क्या बोला, कंडीशन लिखो, फिर उन कंडीशन से वापस ग्राफ बनाओ और चेक करो कोई नया ग्राफ तो उत्पन्न नहीं हो रहा। जरा बच्चों चेक करना, मैं अभी आप सबको बताता हूं। इस बेसिस पर एक ग्राफ और पैदा हो जाएगा तुम्हारी दुनिया में, देखिएगा कुछ ऐसा। देखो बच्चों, वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट डी से ई के बीच में है या नहीं? डी से बड़ा, ई से छोटा, ठीक है। डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन, क्या पहली कंडीशन फुलफिल हो रही है इस ग्राफ में, पीले वाले में? बिल्कुल हो रही है सर। क्या दूसरी हो रही है? बिल्कुल हो रही है सर। क्या तीसरी हो रही है? बिल्कुल हो रही है सर। यहां पर एफ डी निगेटिव और एफ ई निगेटिव और निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव। क्या ये ग्राफ तुम्हें एक्सेप्टेबल है? क्या ये तुम्हारी कंडीशन को डिफाइन नहीं कर रहा? दोनों के दोनों रूट डी से ई के बीच में होने चाहिए। इसका मतलब जो तुमने कंडीशन लिखी है वो गलत है, क्योंकि इस कंडीशन के बेसिस पर एक ऐसा ग्राफ जन्म ले रहा है जो तुम्हें स्वीकार नहीं है। इसका मतलब अब सही कंडीशन अपन लिख देते हैं। सही कंडीशन इवेंचुअली आ क्या जाएगी बच्चों? सही कंडीशन आ जाएगी A into F D, A into F D की वैल्यू पॉजिटिव, ठीक है, और ए इंटू एफ ई की वैल्यू पॉजिटिव। चेक कर लो हर ग्राफ में, A F D, A F E positive, A F D, A F E positive, A F D negative negative positive, negative negative positive, A F D positive, A F E positive. ये आपकी चारों की चारों कंडीशन आ चुकी हैं। ये ग्राफ भी स्वीकार नहीं था हमें, ये ग्राफ भी स्वीकार नहीं था। क्रोनोलॉजी समझ रहे हो? इस पैटर्न से, है ना, इस विजन से अगर सवाल करोगे ना तो आईआईटी कोई रोक दे आपका तो मेरे पास आ जाए। क्लियर है, समझ आया? ये आपकी कंडीशन आ गई। अब जन इवेंचुअली आपको समझ आ रहा है ये सवाल काफी बड़ा बनेगा। ये कंडीशन सॉल्व करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, चारों का इंटरसेक्शन लूंगा, बड़ा है, ठीक है, कोई डाउट है? चलिए अब आखिरी टाइप कवर कर लेते हैं जो कि है हमारी टाइप नंबर सिक्स, है ना। टाइप फाइव हो गई डी से ही, हाँ टाइप सिक्स और कवर कर, कर लेते हैं बेटा, फिर ये सवाल भी कर लेंगे। टाइप सिक्स, टाइप सिक्स यहां पर लिख रहा हूं बच्चों, फिर सवाल के लिए इरेज कर दूंगा by chance by any means, शायद एक स्लाइड कम हो गई है, है ना। टाइप सिक्स, चलो When note down कर लेना, फिर इरेज करूंगा सवाल सॉल्व करने के लिए। व्हेन क्या था बच्चों, जब एक रूट डी से ई के बीच में, जब दोनों रूट डी से ई के बीच में, अब क्या बनेगा? When one root, when one root is less than d, less than d and other root, other root is greater than E, बनेगा या नहीं बनेगा? देखो एक रूट डी से बड़ा और एक रूट डी से छोटा और एक रूट ई से बड़ा, ये ग्राफ बनेगा और सर ये ग्राफ बनेगा। मेरे बच्चों क्या इन दोनों ग्राफ के अलावा कोई ग्राफ बनेगा? सोच लो क्या बनेगा। एक रूट डी से छोटा, एक रूट ई से बड़ा, एक रूट डी से छोटा, एक रूट ई से बड़ा। क्लियर है? क्या कंडीशन है? Discriminant greater than zero, discriminant greater than zero, ठीक है। और क्या कंडीशन है बच्चों बताना? क्या वर्टेक्स पर कमेंट कर पाऊंगा? वर्टेक्स तो कैसा भी बन सकता है, हो सकता है यार ऐसा आ जाए, ये लो ये लो, तो वर्टेक्स हो सकता है डी से छोटा हो, डी से ई के बीच में हो, ई से बड़ा हो, कुछ भी कमेंट नहीं करा जा सकता वर्टेक्स पर। फिर किस पर कमेंट करेंगे? सेट स्टैंडर्ड है, या तो वर्टेक्स पर करते हैं या फिर हम डिस्क्रिमिनेंट पर करते हैं या फिर हम आ जाते हैं A into F D, A into F E, F D into F E, sort of ऐसा डील करते हैं, है ना। सारी चीजें लिख लो। ए कैसा है? पॉजिटिव। एफ डी कैसा है? निगेटिव। एफ ई कैसा है? निगेटिव। ए कैसा है? निगेटिव। एफ डी कैसा है? पॉजिटिव, क्योंकि ऊपर जाना पड़ेगा, ऊपर जाना पड़ेगा ग्राफ तक पहुंचने के लिए। एफ ई कैसा है? पॉजिटिव। अब क्या कंडीशन होनी चाहिए यार? A into F D, A into F E अलग अलग करूं, क्या करूं मतलब A into F D, A into F E अलग अलग करूं या चलो सेम कर देते हैं पहले, है ना। पहले क्या करते हैं, d ग्रेटर देन जीरो कर देते हैं और F D into F E कर देते हैं अपन ग्रेटर देन जीरो। अब सोचो इन कंडीशन के बेसिस पर क्या कोई और ग्राफ जन्म लेगा? सोचो क्या कोई और ग्राफ जन्म लेगा? जी हाँ, समझना कौन सा ग्राफ जन्म लेगा, डी ई, ये ग्राफ जन्म ले लेगा। देख लो भाई, यहां पर डी पॉजिटिव है, F D into F E का प्रोडक्ट पॉजिटिव है, बट ये ग्राफ तुम्हें स्वीकार नहीं है क्योंकि एक रूट डी से छोटा और एक रूट ई से बड़ा, इसका मतलब जो तुमने लिखा है वो गलत है, है ना। इसी तरीके से मैं आपको सारी चीजें सिखा रहा हूं बच्चों, कुछ भी रटना नहीं है। कंसेप्ट ये गलत हो गया, अब क्या आएगा यहां पर? अगर ये गलत है तो सही क्या है सर? सर देख लो ना, यही होगा A into F D, A और एफ डी का product positive into negative negative, और ए इंटू एफ ई का प्रोडक्ट Positive into negative negative, positive negative negative, positive negative negative, negative positive negative, negative positive negative. कोई डाउट है? तो ये आ गई आपकी नेसेसरी कंडीशन। क्लियर है? ये लगा दोगे आंसर आ जाएगा। कोई डाउट है? ये थी आपकी टाइप नंबर सिक्स। कोई डाउट हो तो पूछ लो, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए अब मैं इसको इरेज कर रहा हूं बच्चों, सो दैट मैं आपको ये सवाल बता सकूं। ठीक है, चलिए नोट डाउन कर लेना आप, है ना, वीडियो पॉज करके आप नोट डाउन कर सकते हो। और ये तो आपके पुराने पाप है ना, इवेंचुअली इसके नोट्स तो आपके पास वैसे भी होंगे जब आपने क्लास अटेंड करी होगी, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। उन उन्हीं नोट्स को इनहेंस कर लेना, उसमें ही चीज़ें ऐड कर लेना, मैं तो यही बोलूँगा। Rather than making new notes, I will suggest you to add these things in your previous notes, है ना, वो अच्छे तो बने ही हैं, उसमें ये चीज़ें बस ऐड कर लेनी है। ठीक, चलो, the number of integral values of a, a है माइनस फाइव से फाइव के बीच में, for which this equation has one root smaller than one and other root greater than three. ये तो सर जो अभी टाइप पड़ी है वही लग गई, एक रूट वन से बड़ा, एक रूट थ्री से छोटा। यहां पर सर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है तो एक ही ग्राफ बनेगा, यही वाला बन जाएगा। तो ये तो सवाल सर हो गया ना, इसमें करना ही क्या है। अब बच्चों समझना, एक चीज ध्यान रखो, एक रूट वन से छोटा और एक रूट थ्री से बड़ा है ना, क्या मैं डिस्क्रिमिनेंट लगाऊं? तुम सोचो जरूरत है? यहां मैंने जरूर लिखा है डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो लिखा है, सॉरी टाइप सिक्स तो इरेज हो गई, लिखा जरूर था डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू नहीं ग्रेटर देन जीरो, बट क्या उसकी जरूरत थी? एक रूट जब डी से छोटा और एक रूट ई से बड़ा, तो डिस्क्रिमिनेंट तो खुद पॉजिटिव आएगा, क्योंकि तुमने खुद नहीं कह दिया स्टेटमेंट में एक रूट डी से छोटा एक रूट ई से बड़ा, ये तो होना ही होना है इसका मतलब, है ना, यानी डी वाली नेसेसरी नहीं है। तो क्या कर दूं मैं, a into F D, a into F one must be greater than, sorry greater नहीं, लेस देन जीरो। इसको सॉल्व कर लो, क्या मिलेगा, ए की वैल्यू वन है, एफ वन क्या आ जाएगा बच्चों, one plus two a minus two plus a plus five must be less than zero. यहां से आ जाएगा three a six minus two plus four must be less than zero. यहां से आ गया मेरे पास ए लेस देन माइनस चार बटे तीन, ये आ गया मेरे पास पहला। ठीक, दूसरा करते हैं, दूसरा क्या हो जाएगा बच्चों, सर सिंपल है, ए, ए की वैल्यू तो वन है ना, a into f of three, a into f of three ये भी निगेटिव होना चाहिए, कर लो बच्चों, one into f of three, यहाँ भी वन लिख देता हूँ, एफ ऑफ थ्री क्या बनेगा, nine plus six a minus six plus a plus five must be less than zero. यहाँ से क्या आ जाएगा, सेवन ए नौ छः नौ पाँच चौदह, चौदह माइनस छः आठ, seven a प्लस आठ लेस देन ज़ीरो, ए आ गया less than minus eight by seven. ठीक है, ये आ गया। अब इंटरसेक्शन लेना है इन दोनों का, है ना, और फाइनल इंटरसेक्शन लेना होगा माइनस फाइव के से फाइव के साथ, क्योंकि इवेंचुअली आंसर तो माइनस पांच से पांच के बीच में चाहिए, वो उन्होंने दे रखा है। तो एक काम करते हैं, माइनस पांच से पांच के बीच में देख लेते हैं, ठीक है। और मेरे पास आया माइनस फोर बाई थ्री और मेरे पास आया माइनस एट बाय सेवन। तो इंटरसेक्शन लेते हैं, एक दुनिया आ गई माइनस एट बाय सेवन से छोटी, ये वाली, एक दुनिया आ गई माइनस फोर बाय थ्री से छोटी, यानी ये वाली, और तीसरी सफेद से बना देते हैं माइनस पांच से पांच, माइनस पांच से पांच, ये वाली। तीन कलर कहां दिख रहे हैं आपको सर? माइनस पांच से माइनस चार बाय थ्री, तो एक ही औकात क्या आ गई, माइनस पांच पर क्लोज्ड और चार बाय थ्री पर ओपन। अब कितने इंटीजर आ रहे हैं? माइनस फोर बाय थ्री होता है minus one point three three, minus five से माइनस वन पॉइंट थ्री थ्री। कितने इंटीजर आ जाएंगे? Minus five, minus four, minus three, minus two, यही तो आएंगे, माइनस वन तो बाहर निकल जाएगा ना, यानी चार इंटीग्रल वैल्यू आ गई, minus five, minus four, minus three और माइनस टू। तो आंसर क्या हो गया? फोर। क्लियर? कितनी इंटीग्रल वैल्यू आ गई? फोर। देखो यार कितना आसान सवाल था। अब मैं बिलीव कर रहा हूं कि लोकेशन ऑफ रूट आपको बेहद अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा, जो ग्राफ सोचने में दिक्कत होती होगी वो भी समझ आ गई होगी, कंडीशन रटने की जरूरत नहीं पड़ी, यहां पर समझ करके सारी चीजें विद डेरिवेशन हो गई हैं। कहां कहां एंड पॉइंट की चेकिंग होती है ये भी क्लियर हो गया है। कोई डाउट है? नहीं है ना? चलो बच्चों, आई होप मजा आया होगा। और जो आपके पाप हैं, ऐसा बिलीफ है कि हो गए होंगे खत्म, ये मेरे और आपके बीच की बात है, एक वाइब आ जाती है, है ना। डेफिनेटली आप सामने नहीं हो फिर भी एक इंसान फील कर लेता है जब पढ़ाता है, वो वाइब मुझे आ रही है। होपफुली समझ आ गया होगा। चलिए बच्चों एंड करते हैं हम इस सीरीज को, मतलब क्वाड्रेटिक हो गया, शायद क्या पता इस सीरीज में कुछ और ब्यूटीफुल भी आता रहे, वो डिपेंड करेगा, है ना। ले आएंगे कुछ होगा अगर आप लोगों के लिए, क्योंकि एलन तो परिवार है और परिवार अपने एक एक सदस्य को याद रखता है। तो जरूरत पड़ी तो हम जरूर इसमें कुछ और लेकर आएंगे। तब तक के लिए इसी एंथुजियाज्म के साथ जुड़े रहिए। All the very best and keep rocking.